हेलो दोस्तों कैसे आप सब उमीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, सब खेरियस से होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ ऐसे पौदों के बारे में जानकारी Оपने घर के गार्डन में या क्यारियों में लगा के बेल बना सकते हैं और उन्हें अपने घर की दिवारों पर चड़ा सकते हैं और उन्से सदा बार फूल ले सकते हैं तो दोस्तो मैं रहुल और स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूटूब चैनल पॉरेवर प्लांट स्केट पे जिसे मैं पौदो संबंदी कुछ न कुछ जानकारी लेकर आता ही रहता हूँ तो दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गा इसके अलावा दोस्तो मेरी वीडियो में आदे तक बने रहीएगा तो दोस्तो चलते हैं देखते हैं वो ऐसे कौन कौन से पौदे हैं जिने हम अपने घर में बेल के रूप में लगा सकते हैं दोस्तो सबसे पहला जो हमारा पौदा है वो यह है और इसे बौगन बेला के नाम से जाना जाता है बहुत ही फेमस ये पौदा होता है बहुत अच्छी इसकी बेल बनती है अगर इसे हम अपने दिवाल के पास में कहीं जमीन में लगा के इसकी बेल बनाते हैं दिवाल के उपर चड़ाते हैं या गरीलो पर चड़ाते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बेल बनती है दोस्तो इसम हमारा है वो यह है उसे थीमा बेल के नाम से जाना जाता है और इसमें एक पौदे में डवल कलर का फूल लगता है देखिए एक तरफ यह पिंक लगा हुआ है और दूसरी तरफ यह वाइड खिला हुआ है देखिए एक ही पौदे में दो तरह के फूल लगते हैं और इसे भी असानी से अपने garden की क्यारी में लगा के हम बेल बना सकते हैं, दिवाल पे चड़ा सकते हैं, गुरिलो पर चड़ा सकते हैं, बहुत ही शांदार फूल लगते हैं दोस्तों इसमें, वहीं दोस्तों बात करें अगले पौदेगी, तो अगला जो हमारा पौदा है बेल वाला वो के फूल को और इसकी भी बेल बहुत ही शांदार बनती है इसे भी आप अपने घर की क्यारियों में लगा के दिवाल पे चड़ा सकते हैं दोस्तों अगला जो पौदा है हमारा वो है कृष्णा कमल यानि की रखडी बेल के वारे में और यह जो है यह पौदा इसमें जो फूल लगता है बहुत ही शांदार फूल लगता है काफी बड़े साइज का फूल लगता है और परमानेंट ये पौदा चलने वाला होता है बेहत आसानी से आप इसे ग्रो कर सकते हैं अपने घर की दिवाल पे चड़ा सकते हैं वहीं दोस्तों बात करें अगले पौदे की तो इसे बेहद आसानी से ग्रो किया जा सकता है और इसकी कोई खास ज्यादा केर नहीं है आप इसे अपने घर की दिवाल पे बेहद आसानी से चड़ा सकते हैं वहीं दोस्तो बेल बनने वाला जो अगला हमारा पोदा वह रहा जूही बेल यह हाइड़र वराइटी है देखे कि और इसकी बही बेल बहुत ही शानदार बनती है इसे भी आप दिवालों पे चड़ा सकते हैं अगर कोई भी पोदा बेल बनाना चाहें तो गंले में लगाकि उसे बेल ज़्यादा दूर तक नहीं किया जा सकता अगर जमीन में लगाते हैं तो ज़्यादा ग्रोथ होती है पौदे की तो यह जो वाइट फूल वाला आप देख रहे हैं यह है जूही बेल दोस्तो अगला पौदा जो आप यह देख रहे हैं इसे बोला जाता है गोल्डन छावर और यह बिल्कुल दिवाल को कवर कर लेती है और जब यह पूरी कवर कर लेती है तब इसका फूल इसके पत्तों को कवर कर लेता है मतलब इसके फूल इसके पत्तों को ठक देते हैं पू के पाइब इसकी भी बहले बंती यह जादा बड़ी नहीं बनती है। इसे आप अपने घर में दिवाल पर चड़ा सकते हैं। उसमें जो ब्रा keeping लुक ब्हुत है वो काफी खुश्बुदार होते हैं। वहीं दोस्तो जो मैं आपको ये दिखा रहा हुं का नाम चमेली और पीले बेंटे इसarias आती है उसमें वाइट कलर के फूल लगते हैं दोनों की बेल बनती है और दोनों को दिवाल के पास में लगा के इन्हें दिवाल के उपर चड़ाया जा सकता है और नीचे लटकाया जा सकता है बहुत ही शांदार इसकी भी बेल बनती है वहीं दोस्तों अगला पहुदा जो मै मैं यह आपको देखा रहा हूँ ये मधु मालती हैं बहुत ही प्यारे इसके माथे ना इसके मुछ्ण लगे हूँ तो यह जो मधुमालती का पौदा है इसे भी आप अपने घर में क्यारी में लगा के ग्रोग कर सकते हैं दिवाल पे चड़ा सकते हैं और धेरों मात्रा में इससे फूल ले सकते हैं वहीं दोस्तों बात करें अगले पौदे की तो ये जो पौदा आप देख रहे हैं ये टिकोमा बेल का पौदा है और इसमें औरेंज कलर के फूल लगते हैं देखिए मैंने नीम के फेड़ के उपर चड़ा रखी है और बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाली है गुच्छे में औरेंज कलर के फूल लगते है और इस तरह के पते हैं देखिए नीम के जैसे पते होते हैं कभी ना खराब होने वाली बेल है बहुत ही फास्ट ग्रोथ है कहीं पर भी इसे ग्रोग किया जा सकता है तो ये इस बेल का नाम जो है वो टिकोमा बेल है वहीं दोस्तों अगली ब गुलाब के पूदे की बेल तो दोस्तों यह जितने भी पौदे मैंने आपको बताया इन्हें बेहत आसानी से आप अपने घर की गार्डन की क्यारियों में लगा के दिवाल पे चड़ा सकते हैं और इनकी बेल बना सकते हैं पर्मानेंट चलने वाले कभी खराब ना होने वाले यह पौदा है एक बार आप इन्हें लगा लें अपने गार्डन की क्यारियों में तो आप सिर्फ इनकी कटाई करते रहें इन्हें शेप देते रहें पर्मानेंट आपके घर में यह बने रहेंगे सदा भार चलते रहेंग चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद